स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है kinds of nouns. Kinds of nouns. उससे पहले हमने जो टॉपिक किया था वो था टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस। हमारा टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस टॉपिक जो था वो कंप्लीट हो गया था। आज हमें टॉपिक काइंड्स ऑफ नाउन्स करना है, जो हमारा ग्रामर का चैप्टर नंबर फाइव है। ओके, तो काइंड्स ऑफ नाउन्स यानी नाउन के प्रकार। नाउन कितने तरह की होती है, नाउन कितने तरह की होती है, ये जानने से पहले एक बार हम फिर से रिकॉल कर लेते हैं कि नाउन क्या होता है, है ना। वैसे तो आपने सबने लास्ट क्लास में पढ़ा हुआ है कि नाउन क्या होता है और बहुत अच्छे से आपको पता भी होगा कि नाउन क्या होता है, लेकिन फिर भी एक बार रिकॉल कर लेते हैं कि नाउन क्या होता है। तो चलिए देखते हैं कि नाउन क्या होता है। इस देखिए, naming words are called nouns. Naming words, जितने भी वर्ड्स हैं, जिन जो नाम है, ठीक है, जिन चीज़ों के नाम होते हैं उन्हें नाउन्स कहते हैं, यानी नेमिंग वर्ड्स। जैसे कि नेहा, स्नेहा, राहुल, ठीक है, तो ये नाम जो है वो क्या है, नाउन्स है। Nouns are names of, nouns जो नेम होते हैं, किसके नेम होते हैं वो, people, places, animals, things. People का नेम भी क्या है, नाउन है, जैसे राहुल, सोहन, मोहन, ये people name, name of people है जो कि नाउन्स है। प्लेसेस जैसे स्कूल हो गया, दिल्ली हो गया, रतनगढ़ हो गया, ये सब क्या है, नाउन्स है, प्लेस के नेम है, जगह के नेम है। Animals, monkey, donkey, lion, giraffe, ये सब भी क्या है, नेम ऑफ एनिमल्स यानी कि नाउन्स है। और थिंग्स, किसी भी चीज़ का नेम, जैसे कि बेड है, चेयर है, कूलर, फैन एटसेट्रा, ये सब क्या है, थिंग्स के नेम है, और वो नेम जो है वो क्या कहलाते हैं, नाउन कहलाते हैं। आई होप आपको याद आ रहा होगा कि नाउन क्या होते हैं। किसी भी चीज़ का जो नेम होता है वो नाउन होते हैं। नेमिंग वर्ड्स को हम नाउन कहते हैं, ठीक है, चाहे वो पीपल का हो नेम हो, चाहे प्लेस का हो, चाहे एनिमल्स का हो, चाहे थिंग्स का हो, ठीक है। तो अब आपकी बुक के अंदर एक एक्टिविटी दी गई है, शुरू में ही हम उसे कंप्लीट करते हैं। ओके, यस देखिए ये एक्टिविटी दी गई है, complete the table with nouns under each category, one has been done for you. अब आपको पता तो चल गया कि नाउन क्या है, नेम है। हम जिस चीज़ को नाम लेके बुलाते हैं वो नाउन है। तो इसमें अलग-अलग कैटेगरी दी गई है, जैसे होम के अंदर हम किस किस चीज़ों के नाम लेते हैं, यानी नाउन होती है जो चीज़ें। स्कूल के अंदर कौन सी नाउन होती है, प्लेग्राउंड में कौन सी होती है, रेस्टोरेंट में कौन सी होती है और जू में कौन सी होती है। तो चलिए फर्स्ट नंबर हम देखते हैं होम।
होम से रिलेटेड कौन कौन सी नाउन्स होती है? तो देखिए फ़र्स्ट नंबर होम इससे रिलेटेड एक नाउन तो हमें दे रखी है मदर। मदर यानी कि जो हमारी मम्मा है जिसने हमें आ, जो हमें आ, हमारा ख्याल रखती है, हमारे साथ रहती है और जो हमारी केयर करती है वो मदर, ठीक है। हम उन्हें क्या बोलते हैं? मदर बोलते हैं। तो मदर क्या है? नाउन है, ठीक है। फिर फादर नाउन है, brother, sister, uncle, aunt, cousin, grandfather, grandmother. Father पे यहाँ टी पे लाइन नहीं लगी थी, ओके। ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर, बेबी, तो ये सारे क्या है? ये सब नाउन है। और कहाँ मिलेंगे ये सब हमको? होम, ठीक है। घर से रिलेटेड जो वर्ड्स नाउन है वो हमने इसमें राइट डाउन किए हैं, ओके। क्योंकि इन सबको हम इसी नाम से बुलाते हैं, फादर को फादर कह के ही बुलाते हैं, मदर को मदर कह के ही बुलाते हैं, तो ये क्या है? नाउन्स है। नेक्स्ट देखिए, फिर स्कूल से रिलेटेड, स्कूल से रिलेटेड जो जो नाउन्स हमारे पास आई है वो है, देखिए एक तो आपकी बुक में दिया हुआ है ये टीचर, उसके बाद स्टूडेंट्स, ये भी नाउन है, principal, playground, tables, chairs, swings, chalks, bell, computers, ये सारी चीज़ें क्या है हमें स्कूल के अंदर मिलती हैं और ये सब इन सब का नाम है। देखिए प्रिंसिपल आपके स्कूल में जो आपके टीचर्स के ऊपर हेड होता है, जो पूरे स्कूल को संभालते हैं, वो कौन होते हैं? प्रिंसिपल होते हैं। तो उनका नाम है ये प्रिंसिपल, तो ये क्या हो गया? नाउन हो गया। स्टूडेंट्स, जो भी बच्चे पढ़ने के लिए स्कूल में आते हैं उन्हें क्या कहते हैं? स्टूडेंट्स कहते हैं, तो ये भी उनका नाम हो गया, ठीक है ना। तो ये सब क्या है? नाउन्स है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं प्लेग्राउंड से रिलेटेड। देखिए स्विंग्स, झूले, सीसाज, आपको प्लेग्राउंड के अंदर क्या क्या चीज़ें मिलती है, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनके नाम होते हैं, ओके। तो seesaws, park, child, slide, pitch, sand box. Sand box एक मिट्टी का बड़ा सारा बना होता है बॉक्सा, जिसके अंदर बच्चे मिट्टी से खेलते हैं, okay. Spring rider, mazes, jungle gym, ये भी सब गेम्स हैं हमें प्लेग्राउंड के अंदर मिलते हैं जिनमें हम आ, खेल सकते हैं, ठीक है। स्प्रिंग राइडर है एक लटकने के लिए झूला सा बना होता है, मेजेस है, जंगल जिम है, ये सब हमें पार्क के अंदर प्लेग्राउंड के अंदर खेलने के लिए अवेलेबल होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम रेस्टोरेंट। रेस्टोरेंट में देखिए शेफ्स होते हैं, ठीक है। शेफ्स भी क्या है? नाउन है। बाउल, Cake, candle, chair, fork, knife, spoon, glass, cashier. ये सब क्या है? ये सब रेस्टोरेंट में हमें मिलते हैं और इन सब के नाम है। इट मीन्स ये सब क्या है? नाउन है। ओके, जैसे केक, अब केक क्या है? नाम लेके ही बुलाना पड़ेगा। केक को अगर चॉकलेट कहेंगे तो नहीं समझ आएगा ना, केक का नाम केक ही है। तो जिस चीज़ का नेम होता है वो नाउन होती है। तो ये सब क्या है? नाउन्स है। नेक्स्ट, जू से रिलेटेड वर्ड्स देखिए। Monkey, lions, zebra, gorilla, alligator, birds, cages, parrot, elephants. ये सब भी क्या है? नाउन्स है। और ये सारी नाउन्स हमें किसमें मिलती है? जूज में। ओके, तो जिन भी चीज़ों का नेम होता है वो सब नाउन्स होती है। और अभी तक हमने जो देखा है वो सब क्या है? नाउन्स है। इन सब चीज़ों का नेम है। ठीक है, आइए समझ में आपको कि ये सब क्या है? नाउन्स है। काइंड्स ऑफ नाउन्स हम हमें पढ़ना है। तो नीचे देखिए, you have learn that a noun is a name of person, place, an animal और अ थिंग। आपको पता चला कि नाउन जो है वो एक नेम ऑफ पर्सन हो सकता है, नेम ऑफ प्लेस हो सकता है, नेम ऑफ एनिमल हो सकता है और नेम ऑफ थिंग हो सकता है। ठीक है, ये मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुकी हूँ। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। ये जो वर्क है आपको अपनी बुक के अंदर ही करना है। ओके, चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नेक्स्ट पेज पे देखिए क्या दिया गया है। रीड दिस सेंटेंसेस. चलिए इन सेंटेंसेस को हम रीड करते हैं। Harshita is our class monitor. Harshita जो है वो हमारी क्लास मॉनिटर है। The Jama Masjid is a mosque in New Delhi. Jama Masjid जो है वो एक मॉस्क्यू है, वो कहाँ है? न्यू दिल्ली में। Fluffy my pet likes to play. Fluffy मेरा पेट है, उसे खेलना पसंद है। My favourite book is Great Expectations. मेरी फेवरेट बुक कौन सी है? ग्रेट एक्सपेक्टेशंस। तो देखिए इन दिस सेंटेंसेस, इन सेंटेंसेस में the highlighted words are the names of nouns. जो हाईलाइटेड वर्ड्स हैं वो नेम्स ऑफ नाउन्स है। They are the names of particular person, a place, an animal और a book. These are proper nouns. अब देखिए रेड कलर में जो आपको नाम मिल रहे हैं, हर्षिता, जामा मस्जिद, न्यू दिल्ली, फ्लफी, ठीक है, और ये ग्रेट एक्सपेक्टेशंस, इसको रेड कलर में नहीं लिखा गया है, फिर भी आपको बता रही हूँ मैं। ये जो ग्रेट एक्सपेक्टेशंस है ना, बुक का नाम जो है, यहाँ देखिए मैं अंडरलाइन कर रही हूँ इसे, हाँ, ये ग्रेट एक्सपेक्टेशंस, ये सब क्या है? ये नाउन है, ठीक है, ये नाम है और ये किसी के स्पेशल नेम है, पर्टिकुलर पर्सन का नेम है। देखिए पर्टिकुलर पर्सन यानी हर्षिता की बात हो रही है तो पर्टिकुलर हो गई। जामा मस्जिद पर्टिकुलर प्लेस हो गया, न्यू दिल्ली पर्टिकुलर प्लेस हो गया, फ्लफी अब ये देखिए पेट तो है, पेट तो सभी के होते हैं, जो भी हम घर में पालते हैं जिन जानवरों को उन्हें हम पेट कहते हैं, ठीक है। लेकिन उसने अपने पेट का नाम रखा हुआ है क्या? फ्लफ़ी। तो ये स्पेशल नेम है उसके लिए, तो ये क्या हो गया? नाउन है, प्रॉपर नाउन है। और ग्रेट एक्सपेक्टेशंस, बुक तो सारी ही होती है, लेकिन इसने स्पेशल बुक का नेम बताया है ग्रेट एक्सपेक्टेशंस, तो ये क्या है? प्रॉपर नाउन। तो देखिए साइड में जो बॉक्स बनाकर दिया गया है आपको, उसके अंदर देखिए क्या दिया हुआ है, उसके अंदर प्रॉपर नाउन की डेफिनेशन दी गई है। A proper noun is the name of a particular person, place, animal और thing. It always begins with the capital letter. Proper noun जो है वो किसका नेम है? एक पर्टिकुलर पर्सन का, पर्टिकुलर प्लेस का, एनिमल का या थिंग का। It always begins with the capital letter. और ये हमेशा किससे शुरू होती है? कैपिटल लेटर से। जैसे देखो हमने हर्षिता बोला, उसी तरह से हम बोलेंगे जैसे मोहन, तो मोहन क्या है? पर्टिकुलर नेम है उसका। प्लेस रतनगढ़। देखिए एक तो हम बोल देते हैं कि हम सिटी में रहते हैं, अब सिटी तो सारी सिटीज़ ही हैं, दिल्ली भी सिटी है, कैलकाटा भी सिटी है, सब सिटीज़ है, लेकिन हम कहते हैं कि हम न्यू दिल्ली में रहते हैं या फिर आ, सूरत में रहते हैं, इस तरह से हम किसी का नाम ले देते हैं, तो वो क्या हो गया? पर्टिकुलर प्लेस हो गया। जो पर्टिकुलर प्लेस होता है वो प्रॉपर नाउन होता है, ठीक है। एनिमल, एनिमल में हमने डॉग बोल दिया, लेकिन उसी डॉग का अगर हमने नाम ब्रूनो, ब्रूनो बोल दिया तो ब्रूनो क्या है? हमारा प्रॉपर नाउन हो जाएगा। अंडरस्टैंड? चलिए ठीक है। अब ये प्रॉपर नाउन जो है, जो बॉक्स में बनाकर दिया गया है, आपको ये दिख रहा होगा आपको यहाँ ये वाला, ये जो बॉक्स है, इसी तरह से आपको अपनी नोटबुक में वर्क करना है इसको, यानी आपको नाउन की डेफिनेशन लिखनी है। A proper noun is the name of a particular place, person, animal और thing. It always begins with the capital letter. ये आपको अपनी नोटबुक में वर्क करना है, ठीक है। और शुरू में जो मैंने एक करवाया था जिसमें हमको नाउन की डेफिनेशन बताई थी मैंने, वो भी आपको अपनी नोटबुक में करना है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं फिर। नेक्स्ट सेंटेंसेस देखते हैं। Now read this sentences. The boy went to the bakery to buy a cake. The boy, एक लड़का, went to the bakery, bakery गया, टू बाय ए केक, एक केक को खरीदने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, my friend is reading a book. My friend is reading a book. मेरी फ्रेंड जो है वो एक बुक पढ़ रही है। The driver stopped the car, driver ने कार को रोका। The children went for a picnic, बच्चे जो है पिकनिक के लिए जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ जो हाईलाइटेड वर्ड्स हैं, यानी रेड कलर में जो वर्ड्स दिए गए हैं, जैसे boy, bakery, cake, friend, book, driver, car, children, picnic, तो ये सब क्या है? ये पर्टिकुलर नेम नहीं है किसी के, ठीक है। पर्टिकुलर नेम नहीं है क्योंकि बॉय यानी आप किसी भी लड़के को देखोगे तो उसे बॉय ही बोला जाएगा।
ठीक है? बेकरी जहाँ पर केक, बिस्किट्स ये सब बनते हैं, वो बेकरी ही होती है। केक हर तरह का केक होता है। आप चॉकलेट केक देखोगे तो भी उसे केक बोलोगे, वनीला केक देखोगे तो भी उसे केक बोलोगे, पाइनएप्पल केक देखोगे तो भी उसे केक ही बोलोगे, ठीक है? फिर फ्रेंड, जो हमारा फ्रेंड होता है उसे हम फ्रेंड ही बोलते हैं, तो फ्रेंड भी क्या है, एक पर्टिकुलर नेम नहीं है ये, ये कॉमन नेम है, ठीक है? जनरल नेम है, जनरल यानी कि जो हम सभी के लिए यूज़ कर लेते हैं वो नेम्स हैं। तो जनरल नेम्स जहाँ होते हैं, जनरल नेम्स जो होते हैं उन्हें हम कौन सी नाउन कहते हैं? कॉमन नाउन्स। कौन से कहते हैं? कॉमन नाउन्स। तो डेफिनेशन देख लेते हैं। देखिए इधर, a common noun is the name of a general person, place, animal और थिंग। कॉमन नाउन जो है वो नेम होता है जनरल पर्सन का, प्लेस का, एनिमल का, थिंग का। It usually does not begin with the capital letter, और ये कैपिटल लेटर के साथ में शुरू नहीं होता है। ओके, तो आपको पता चल रहा होगा, देखिए ऊपर यहाँ देखिए उसका नाम हर्षिता, हमने किसी लड़की का नाम लेकर बुलाया हर्षिता, तो वो प्रॉपर नाउन बन गया, और उसी को हमने क्या दिया गर्ल, तो वो क्या हो गई कॉमन नाउन, क्योंकि गर्ल हम हर लड़की के लिए गर्ल वर्ड का ही यूज़ करते हैं। ओके, अंडरस्टैंड, समझ आ रहा है आपको? चलिए नेक्स्ट देखिए, अब आपको ये कॉमन नाउन, ये प्रॉपर नाउन, ये दोनों डेफिनेशंस किस में करनी है? नोटबुक में करनी है। नेक्स्ट देखिए फिर आप आ, ये सेंटेंसेस देखिए, an army of soldiers attacked the enemies. An army of soldiers attack the enemies, यानी कि सोल्जर्स की एक टीम ने, एक ग्रुप ने अटैक द एनिमीज, एनिमीज पे क्या किया, दुश्मनों पे क्या किया, अटैक किया, ठीक है। A herd of cattle was grazing in the fields. Herd of cattle यानी मवेशियों का झुंड, जानवरों का झुंड जो है वो फील्ड्स में ग्रेजिंग यानी घास चर रहा था, घास चर रहा था। नेक्स्ट देखिए, I received a bouquet of flowers from my friend. I received मैंने प्राप्त किया एक बुके ऑफ फ्लावर्स, किससे? मेरे फ्रेंड से। अब इसमें देखिए जो रेड कलर से, रेड कलर से वर्ड्स लिखे हैं, जैसे आर्मी है, हर्ड है, बकेट है, ये सब क्या है? ये सब कलेक्टिव नाउन है। कलेक्टिव नाउन कैसे हुआ? इधर देखिए यहाँ सोल्जर्स, सोल्जर्स क्या होता है आपको सबको पता होगा, सोल्जर्स क्या होता है, सिपाही होते हैं जो एनिमीज़ पर अटैक करते हैं, एनिमीज़ के लिए, एनिमीज़ से युद्ध करते हैं, वो सोल्जर्स होते हैं, ठीक है। फिर कैटल, कैटल यानी कि गाय, भैंस, भेड़, बकरी, ये सब क्या है? ये कैटल है, मवेशी है। और फ्लावर्स आपको पता ही है, हम फ्लावर्स किसे कहते हैं? फूलों को।
ठीक है? तो ये सब क्या है? सोल्जर्स, कैटल, फ्लावर्स, ये सब कॉमन नाउन है। क्या है ये? कॉमन नाउन, क्योंकि हम हर सोल्जर को सोल्जर ही कहते हैं, हर कैटल को यानी कि मवेशियों को उनको क्या कहते हैं? कैटल ही कहते हैं। और फ्लावर्स, किसी भी तरह का फ्लावर्स हो, हम उन्हें जब नाम लेके बुलाते हैं तब बात अलग होती है कि जैसे रोज़ बोल दिया, मैरीगोल्ड बोल दिया, तब तो अलग है। लेकिन जहाँ हम फ्लावर्स देखते हैं तो उन्हें फ्लावर्स ही बोलते हैं। उनके लिए कॉमन नाम क्या है? फ्लावर्स। जो पेड़ों पर लगते हैं, पौधों पर लगते हैं और खिलते हैं, उन्हें हम फ्लावर्स कहते हैं। तो ये सोल्जर, कैटल, फ्लावर्स, ये सब क्या है? कॉमन नाउन है। इन कॉमन नाउन्स के ग्रुप को, जैसे सोल्जर्स, बहुत सारे सोल्जर्स जब एक ही ग्रुप में होते हैं तो उसे क्या कह देते हैं हम? आर्मी। क्या कहते हैं? आर्मी। बहुत सारे कैटल्स, बहुत सारे मवेशी जब एक ही ग्रुप में होते हैं तो उसे हम कहते हैं हर्ड। बहुत सारे फ्लावर्स जब एक ग्रुप में होते हैं, एक साथ होते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं? बुके। ठीक है, तो ये जो आर्मी, हर्ड, बुके, ये सब क्या है? कलेक्शन है। ठीक है, कॉमन नाउन्स का कलेक्शन है। कॉमन नाउन्स इनके इनके अंदर एक ग्रुप के अंदर आ रही है। तो जहाँ हम ग्रुप के अंदर बात करते हैं, ठीक है, जहाँ हम नाउन्स के लिए ग्रुप में बात करते हैं, ठीक है, उन्हें एक स्पेशल नेम दे देते हैं। ठीक है, group of people, group of animals, things, इनके लिए हम एक नाम, स्पेशल नाम दे देते हैं। उस नाम को हम क्या कहेंगे? कलेक्टिव नाउन। ठीक है, आर्मी, हर्ड, बुके, ये सब क्या है? कलेक्टिव नाउन्स है। Okay, I hope you understand. आपको समझ आ रहा होगा कॉमन नाउन्स के ग्रुप के लिए जब हम कोई स्पेशल नेम देते हैं तो उसे क्या कहेंगे हम? कलेक्टिव नाउन। नीचे देखिए फिर आ, कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं आपको कलेक्टिव नाउन्स के, उन्हें रीड करते हैं ताकि हमें पता चले कि कलेक्टिव नाउन्स कौन कौन सी होती है। ओके, क्योंकि सारी चीज़ों के लिए हम ग्रुप नाम नहीं दे सकते हैं। हर एक चीज़ के लिए ग्रुप नाम, group of soldiers, group of cattle, group of flowers, ऐसा नहीं कह सकते हैं। उनके लिए एक स्पेशल नेम बना हुआ है, उसे ही हम कलेक्टिव नाउन्स कहते हैं। जब उनका कलेक्शन होता है, यानी कि जो ग्रुप होता है उसके लिए एक स्पेशल नेम जो होता है वो कलेक्टिव नाउन बना हुआ है। तो देखते हैं किस कॉमन नाउन के ग्रुप को किस नाम से बुलाया जाता है। ओके, यस, देखिए तो सबसे पहले पीपल, पीपल यानी कि हम लोग, हम लोगों के अलग अलग तरह के ग्रुप होते हैं। जैसे a host of angels, angels के ग्रुप को क्या कहते हैं हम? होस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? Host. Okay, a flock of tourist, flock of tourist, देखिए टूरिस्ट क्या होता है? जो घूमने आते हैं ना अलग अलग जगह से, उन्हें हम टूरिस्ट कहते हैं। A crew of sailors, sailors क्या होता है? जो ये नाव वगैरह चलाते हैं, बोट चलाते हैं, उन्हें सेलर्स कहते हैं। और उनके ग्रुप को क्या कहते हैं? जब काफ़ी सारे सेलर्स एक साथ होते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं? क्रू। क्या कहते हैं? क्रू। ठीक है, तो ये जो होस्ट, फ्लॉक, क्रू, ये सब क्या है? कलेक्टिव नाउन है। और एंजल्स, टूरिस्ट, सेलर्स, ये सब क्या है? कॉमन नाउन्स है। नेक्स्ट देखिए, animal, bird, brood, hens, murder of crows, A brood of hens okay a brood of hens अब देखिए हम ब्रूड ऑफ़ हैंस हैंस के जो ग्रुप है, उसे हम क्या कहेंगे? ब्रूड हैंस क्या है? कॉमन नाउन है ओके और कॉमन नाउन के ग्रुप के लिए जब हम अलग नाम दे देते हैं, वो कलेक्टिव नाउन बन जाता है तो ब्रूड क्या है? कलेक्टिव नाउन है okay a murder of crows crows क्या है? कॉमन नाउन है, ठीक है? और उसके ग्रुप को हम क्या कहते हैं? Murder crows a murder of crows next a troop of monkeys monkeys के ग्रुप को क्या कहते हैं हम? ट्रुप कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रुप तो ट्रुप क्या है? कलेक्टिव नाउन है। मॉन्कीज क्या है? कॉमन नाउन है। ओके चलिए नेक्स्ट देखिए फिर। थिंग चीज़ें। Okay a clump of trees trees का जो झुंड होता है ट्रीज काफ़ी सारे एक साथ लगे हुए होते हैं तो उसे कहते हैं क्लम्प ओके तो ट्रीज कॉमन नाउन हो गया और क्लम्प कलेक्टिव नाउन हो गया। अ शिफ ऑफ़ पेपर्स काफ़ी सारे पेपर्स एक साथ रखे होते हैं बंडल रखा होता है पूरा पेपर्स का तो हम उसे शिप कहते हैं और पेपर्स क्या है? कॉमन नाउन है शिप क्या है? कलेक्टिव नाउन है। A set of tools tools के ग्रुप को जब बहुत सारे टूल्स एक साथ रखे होते हैं तो उनसे सेट कहते हैं। ओके टूल्स क्या है? कॉमन नाउन और सेट क्या है? कलेक्टिव नाउन आई होप आपको समझ आ रहा होगा कि हम कलेक्टिव नाउन क्या होती है और कॉमन नाउन कौन से होती है। आपको ये सारे अच्छे से लर्न करने हैं, जितने भी एग्जाम्पल्स हमें मिल रहे हैं यहाँ पर, उन्हें अच्छे से लर्न करना है कि किसके ग्रुप को किस नाम से बुलाते हैं, किसके ग्रुप के लिए कौन से कलेक्टिव नाउन यूज़ होती है। ओके चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्या दे रखा है? Yes a party of friends friends के ग्रुप को हम क्या कहते हैं? पार्टी ठीक है? फ्रेंड्स के ग्रुप को क्या कहेंगे? Party a crowd of people लोगों के ग्रुप को क्या कहेंगे? जो लोग बिना वजह से इकट्ठे हुए होते हैं, उन्हें कहते हैं क्राउड ठीक है? A board of directors directors के ग्रुप को क्या कहते हैं हम? बोर्ड तो बोर्ड क्या है? कलेक्टिव नाउन है। जिन्हें मैं अंडरलाइन कर रही हूँ, वो सब कलेक्टिव नाउन है और जिनको टिक लगा रही हूँ, वो सब कॉमन नाउन है। Okay a panel of experts ठीक है? पैनल ऑफ़ एक्सपर्ट्स एक्सपर्ट्स यानी कि जो एडवाइस देने के लिए जिनका ग्रुप बनाया जाता है डिसीज़न लेने के लिए एडवाइस देने के लिए तो उसे हम कहते हैं panel okay next crooks a bunch of crooks ठीक है? अ बंच ऑफ़ क्रुक्स तो बंच क्या है? कलेक्टिव नाउन है और क्रुक्स क्या है? कॉमन नाउन है। A gang of robbers thieves thieves के ग्रुप को रॉबर्स के ग्रुप को क्या कहते हैं हम? गैंग क्या कहते हैं? Gang a troop of dancers artist dancers के ग्रुप को या आर्टिस्ट के ग्रुप को हम क्या कहते हैं? ट्रुप कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रुप तो ट्रुप क्या है? कलेक्टिव नाउन है और डांसर्स और आर्टिस्ट क्या है? कॉमन नाउन है। ओके देखिए ट्रुप पहले मंकीज के लिए भी यूज़ हुआ है, लेकिन दोनों की स्पेलिंग अलग अलग है। ठीक है? ये दोनों आपको ध्यान रखना होगा। ओके चलिए नेक्स्ट देखते हैं फिर। Group of animals डक्स, डक्स के ग्रुप को क्या कहते हैं? पैडलिंग। डक्स के ग्रुप को क्या कहते हैं? पैडलिंग। तो डक्स क्या है? डक्स हमारी कॉमन नाउन है और पैडलिंग क्या है हमारा? कलेक्टिव नाउन है। Okay, a band of gorillas, gorillas क्या है हमारा? कॉमन नाउन है और कलेक्टिव नाउन क्या है? Band. A band of gorillas, gorillas के ग्रुप को हम क्या कहते हैं? बैंड कहते हैं। Okay, sparrows, a host of sparrows, sparrows common noun है, होस्ट कलेक्टिव नाउन है। स्पैरोज मतलब चिड़िया। A team of horses, horses के ग्रुप को क्या कहते हैं हम? Team. A zoo of wild animals, a zoo of wild animals, wild animals के ग्रुप को क्या कहते हैं हम? Zoo. Okay, a flutter of butterflies, butterflies के ग्रुप को क्या कहते हैं हम? Flutter. A kit of pigeons, pigeons के ग्रुप को क्या कहते हैं हम? किट। तो ये सारे आपको अच्छे से लर्न करने हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए फिर, अ हीप ऑफ रबिश, ठीक है, a heap of rubbish, rubbish के ग्रुप को क्या कहते हैं? Heap. A stack of wood, wood के ग्रुप को क्या कहेंगे? Stack. Wad of notes, wad collective noun है, नोट्स जो है कॉमन नाउन है। A hedge of bushes, bushes के ग्रुप को क्या कहेंगे हम? Hedge. A ball of rice, rice के बॉल को क्या राइस एक साथ काफ़ी सारे राइस होते हैं तो उसे क्या कहेंगे? Ball. A library of books, देखिए बुक्स के ग्रुप को हम लाइब्रेरी भी कह सकते हैं और पाइल भी कह सकते हैं। ओके, पाइल ऑफ बुक्स भी हो सकता है और लाइब्रेरी ऑफ बुक्स भी हो सकता है। An album of stamps, photographs, stamps या फिर फोटोग्राफ्स का जो ग्रुप होता है उसे हम क्या कहते हैं? एल्बम कहते हैं। ठीक है, ये सारी क्या है, जो अंडरलाइन की हुई है वो कलेक्टिव नाउन है और जो टिक लगाई हुई है वो कॉमन नाउन है। I hope आपको समझ आ रहा होगा कि कलेक्टिव नाउन कौन सी होती है और कॉमन नाउन कौन सी होती है। ठीक है, आ, आपको ये सारे पहले आपको लर्न करने हैं। ठीक है, पहले आपको लर्न करने हैं। जितना भी वर्क आज करवाया गया है उसमें से आपको नाउन की डेफिनेशन जो शुरुआत में मैंने बताई थी वो आपको नोटबुक में राइट डाउन करनी है। उसके बाद में proper noun, common noun, collective noun, इन तीनों की डेफिनेशन जो है वो आपको नोटबुक में करनी है। और ये जो वर्क है ये जिसमें हमने नाउन्स को अलग अलग कैटेगरीज में रखा है वो आपको अपनी बुक में ही करना है, प्लस इन्हें अच्छे से लर्न करना है। I hope आप ये सारा अच्छे से कर पाएंगे। और ये जो कलेक्टिव नाउन के जो एग्जाम्पल्स हैं वो सारे आपको अच्छे से बाय हार्ट लर्न करने हैं। ओके, और नेक्स्ट जो आपको एक्सरसाइज दी गई है तो ये मैं कल करवाऊंगी, लेकिन मेरे करवाने से पहले प्लीज़ आप एक बार इसे अच्छे से रीड करें, खुद करके देखें और जब मैं करवाऊं तो अपना किया हुआ मैच करें ताकि आपको पता चले कि आपने कितना सीखा और कितना आपको समझ आया और कितना नहीं आया है। ओके, चलिए ठीक है, thank you.